अस्सलाम वालेकुम, most welcome to our channel English Seekhain. In today's lesson हम समझेंगे कि Been का सही इस्तेमाल इंग्लिश में कैसे होता है। आपने ये वर्ड बहुत सुना होगा, लेकिन क्या आपको पता है कि इसका सही इस्तेमाल कैसे होता है? Let's find out today. सबसे पहले Been की असल पहचान करते हैं कि Been असल में होता क्या है। The word been is actually the past participle of the verb be, which is also called third form of the verb be. Okay, इसका इस्तेमाल होता है जब जब हम किसी काम को पास्ट से लेकर अब तक जोड़ते हैं। आज हम Been को डिफरेंट tenses में यूज़ करना सीखेंगे कि इसको सही तरीके से किस तरह से हम अपनी कॉन्वर्जेशन में यूज़ कर सकते हैं, Been का कहाँ कहाँ यूज़ किया जाता है। सो, इसका फर्स्ट अगर यूज़ देखें तो वो सबसे पहले जो होता है वो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में होता है। जी हाँ, यानी एज मेन वर्ब के तौर पे, जिसका मतलब होता है होना। तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में Been कैसे यूज़ होता है, ये टेंस हम तब यूज़ करते हैं बेसिकली जब हमें किसी काम को पास्ट में कर चुके हैं लेकिन उसका जो इफ़ेक्ट है ना वो अभी तक है। इस तरह का काम हमें दिखाना होता है जिसको हम पास्ट में कर चुके हैं लेकिन उसका इफ़ेक्ट अभी तक हो। जैसे कि for example, I have been to Lahore. I have been to Lahore मतलब मैं लाहौर जा चुका हूँ। Here Been का मतलब है कि आप लाहौर जाकर वापस आ चुके हैं, यानी जो ये काम है वो मुकम्मल हो चुका है। It shows completion of an action in the past. Okay, तो let's take an another example. She has been very helpful. She has been very helpful मतलब उसने मदद की है। यहाँ Been का मतलब ये है कि उसकी मदद का जो असर है वो अभी तक है। ठीक है, सो प्रेजेंट परफेक्ट में हम Been को इस मेन वर्ब के तौर पे यूज़ करेंगे। अब हम बात करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस की। ये टेंस तब यूज़ होता है जब कोई काम पास्ट में तो शुरू हुआ है लेकिन जो है अब तक वो चल रहा है। In this tense been is followed by verb plus I N G, means fourth form of the verb. Let's take an example. I have been studying for two hours. मैं दो घंटे से पढ़ रहा हूँ। इसका क्या मतलब है कि आप दो घंटे से पढ़ रहे हैं और अब तक पढ़ रहे हैं, यानी एक जो काम है वो पास्ट से शुरू हुआ और अभी तक चल रहा है। ठीक है, let's take an another example. They have been working on this project since last week. Means वो पिछले हफ्ते से प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं। ठीक है, तो दोनों में ही आपने देखा कोई काम पास्ट में शुरू हुआ और अभी तक चल रहा है तो वो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में हमने यूज़ किया, यानी हैव के साथ Been का और हैज़ के साथ Been का। यहाँ पे जो Been है एज हेल्पिंग वर्ब काम कर रहा है, जो मेन वर्ब यहाँ पर है उसकी आईएनजी फॉर्म हमने यूज़ करनी है।
ठीक है? नेक्स्ट हमारा जो Been का यूज़ है वो होता है passive सेंटेंसेस में। Been का एक और इम्पॉर्टेंट इस्तेमाल passive सेंटेंसेस में होता है। passive वॉइस में हम एक्शन पर फोकस करते हैं, ना कि जो एक्शन करता है उस पर। यानी हमारा passive वॉइस सेंटेंसेस को बनाते वक्त उसमें सब्जेक्ट पे ज़ोर नहीं होता, बल्कि जो काम किया जा रहा है उस पे ज़ोर होता है, उसको बताना हमारा मकसद होता है। सो example के तौर पे ये प्रेजेंट परफेक्ट का passive बनेगा किस तरह से? The room has been cleaned, कमरा साफ किया गया है। The room has been cleaned, has been के बाद देखा आपने कि वर्ब की थर्ड फॉर्म आई है। हमेशा passive सेंटेंसेस में बी की कोई ना कोई फॉर्म होगी और हमें वर्ब की थर्ड फॉर्म ज़रूर लगानी होगी, क्योंकि ये प्रेजेंट परफेक्ट का टेंस है। Have has के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए होती है, इसलिए यहाँ पे Been को हमने passive बनाने के लिए यूज़ किया। तो कहाँ कमरा साफ़ कर दिया गया है। यहाँ पर जो है Been हमें ये बता रहा है कि कमरा साफ़ हो चुका है, लेकिन हम यहाँ ये नहीं कह रहे कि किसने साफ़ किया, ठीक है। सो सिर्फ कमरा साफ़ करने की बात हो रही है। So another example is the food has been prepared. The food has been prepared, खाना तैयार किया गया है। ये passive वॉइस का एक और यूज़ है जहां हम रिजल्ट पर फोकस करते हैं, ना कि एक्शन करने वाले पर। सो ये passive वॉइस सेंटेंसेस थे, यहाँ पर हमने इसका यूज़ किया। एक कॉमन कंफ्यूजन होती है between been and gone, let's clear it. अगर आप कहते हैं I have been to London, इसका मतलब है कि आप लंदन जाकर वापस आ चुके हैं, जब आप Been का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप ये कहते हैं I have gone to London, इसका मतलब है कि आप लंदन गए हैं और अभी तक वापस नहीं आए हैं। बस इतना सा फ़र्क है I have been to London में और I have gone to London में। I hope कि आपकी ये कन्फ्यूजन भी क्लियर हो गई होगी। अब हम कुछ Common मिस्टेक्स देखते हैं जो लोग Been के साथ करते हैं, ताकि आप ये गलतियां ना करें और अपनी कॉन्वर्जेशन को विदाउट एनी मिस्टेक बोल सकें, बात कर सकें। जैसे कि कुछ अक्सर लोग कहते हैं कि I am been working here, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि रहा है रही है वाला सेंस आ रहा होता है कि मैं यहाँ पे काम कर रहा हूँ। यहाँ पे हमारा जो मकसद है कि हम पास्ट से लेकर अब तक वो काम कर रहे हैं, तो यहाँ पे Have been लगेगा, एम Been नहीं। तो I have been working here, ये सही सेंटेंस होगा। इसी तरह से सेकंड सेंटेंस अगर हम लें कि he has been went to the store, ये बिल्कुल रॉन्ग सेंटेंस है। यहाँ पे Been और हैज़ क्यों लगा है, ये बिल्कुल अजीब सा सेंटेंस है। This is also incorrect. The right sentence is he has gone to the store, ठीक है। तो हैज़ के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आनी है कि वो स्टोर गया है। तो ये थी कुछ Common मिस्टेक्स जो लोग करते हैं, इनका ध्यान रखें और प्रैक्टिस करते रहिए। कुछ प्रैक्टिस सेंटेंसेस आपके लिए, आप इनको बनाकर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मैं दो साल से इंग्लिश सीख रहा हूँ।
सेकंड है, वो पाँच साल से टीचर है। थर्ड सेंटेंस है, ख़त भेजा गया है। और फोर्थ सेंटेंस आपके लिए है, वो दो दफ़ा कराची जा चुका है। ये चारों सेंटेंस बनाकर कमेंट बॉक्स में लिखिए। तो आज हमने देखा कि Been का इंग्लिश में सही इस्तेमाल कैसे होता है, चाहे वो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस हो, कंटिन्यूस टेंस हो या passive सेंटेंस हो। प्रैक्टिस ज़रूर करें और जल्दी से जल्दी अपनी इंग्लिश में फ्लुएंसी हासिल करें। If you found this video helpful, don't forget to give it a thumbs up. Also subscribe to our channel और हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Until then keep practicing. अल्लाह हाफिज़।